किसी व्यूअर ने मुझे कमेंट किया कि भाई कोई ऐसा एक तरीका बताओ जिसमें कि बैंक भी नहीं जाना पड़े और ब्रांच भी नहीं जाना पड़े और हम घर बैठे जो है ATM card को कैसे मंगा सकते हैं। जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये मेरा ATM card है। तो ये मैं जो हूँ खुद से घर से अप्लाई किया हूँ और हमको जो है बैंक नहीं ब्रांच जाना पड़ा है और इसको जो है खुद से आप घर से अप्लाई करके ATM card को मंगा सकते हैं। बहुत ही इजी तरीका है, सिंपल तरीका है। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो यहाँ पे आप दो तरीके से इसे जो है अप्लाई कर सकते हैं, स्टेट बैंक के नेट बैंकिंग से और yono SBI application से। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा yono sbi से किस तरीके से आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो में जानेंगे।
सबसे पहले आप yono SBI apps को ओपन करें। ओपन करने के बाद आप यहां से पासवर्ड और यूज़र नेम दे के भी लॉगिन कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप एम पिन बनाए हैं तो एम पिन से ही आप लॉगिन कर लीजिए। जैसा कि हम यहाँ पे स्क्रीन पे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद ये आपका होम पेज आ जाएगा yono SBI apps का। तो यहाँ पे आपको करना क्या पड़ेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं थ्री लाइन पे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे में सेकेंड ऑप्शन है, तो यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन मिलेगा, फाइल सेटिंग, पेंडिंग रिक्वेस्ट, उसके बाद एटीएम डेबिट कार्ड। तो ये ऑप्शन आपको आएगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाता है इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड। तो अगर आपको याद है इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड तो आप यहाँ से देख के इसे इंटर कर सकते हैं। उसके बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। अगर ये आपको मालूम नहीं है तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के जो है इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड आप निकाल सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारा फैसिलिटी नज़र में आएगा, जैसे कि ब्लॉक कार्ड है, मैनेज कार्ड है, रिक्वेस्ट न्यू रिप्लेसमेंट कार्ड है, उसके बाद एक्टिव कार्ड है। तो यहाँ पे आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे रिक्वेस्ट न्यू यानी कि आपको रिक्वेस्ट करना है एटीएम डेबिट कार्ड के लिए। तो यहाँ पे आप इस वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में आपको अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद नेम ऑन कार्ड, आपके कार्ड पे, डेबिट कार्ड पे चाहे ATM card पे क्या नाम आप उसमें टाइप करवाना चाहते हैं, क्या नाम प्रिंट करवाना चाहते हैं, वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे अपना नाम दे देते हैं।
उसके बाद यहाँ पे select the type of card, तो आप किस टाइप का कार्ड सेलेक्ट करना चाहते हैं यूज करने के लिए। तो यहाँ पे रुपये क्लासिक भी आ जाएगा, वीज़ा क्लासिक भी आ जाएगा, मास्टर, मास्टर कार्ड ग्लोबल आ जाएगा। तो आपको इनमें से जो भी आपको अच्छा लगता है, जो आप उसे यूज करते हैं, रेगुलर यूज कर रहे थे एटीएम, उसमें देखिए कौन सा आप कर रहे हैं, रुपया या वीज़ा या मास्टर कार्ड या जो भी है, आप उसमें से सेलेक्ट करके यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम रुपये क्लासिक यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पूछा जाता है कि परमानेंट एड्रेस पे अगर मंगाना चाहते हैं या फिर दूसरा एड्रेस पे मंगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम परमानेंट एड्रेस पे मंगाना चाहते हैं तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। अगर आप दूसरा एड्रेस पे मंगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो मैं दोनों मेरा एड्रेस सेम ही है तो यहाँ पे परमानेंट एड्रेस पे रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन पे यहाँ पे आपको एक्सेप्ट कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड। उस ओटीपी को यहाँ पे आपको इंटर करना है। आप यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए, congratulation, thank you, we will be processing your card request with reference number. यहाँ पे आपका रेफरेंस भी नंबर आ गया है और ये जो है एक हफ्ते के अंदर में आपका जो है, जो भी आप इसमें एड्रेस सेलेक्ट किए हैं उसमें आपका बाय पोस्ट के द्वारा ये कार्ड आ जाएगा।
तो आप इसी तरीके से मंगा सकते हैं। अगर ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट करके बताइए और किस चीज़ पे आपको वीडियो चाहिए, वो मैं आपको बना के देने का कोशिश करूंगा। तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी एक और नई शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।